वेल्कू टू दा न्यू व्लोग फ्रेंड्स आज की डेट है 25 जनवरी दोजार चोबिस कर सब्दी जनवरी है है एप्पी रिपबिलिक डे पूरे एक बात कहनी है कि अपने थिंक को अच्छे से एक्सपैंड करना है तागी ना मैं अच्छे से समझ पहूं हर एक चीज़ को इसलिए अपने थिंकिंग को एक्सपैंड करना मैंने समझ रहा हूं ना मेरी बात को लब की थिंकिंग ग्रो का है मेरी और मैं ऑब शोचता हूं कहीं, जिसे मैं नॉर्मल हैं, तो अपने द्री ज॑रा बात कर रहाँ, दिल में जो रहत भूल रहां। लेकिन जब थोड़ा attitude में आना पड़ता है, खाफी से advance होना पड़ता है तब मैं भूसी नहीं कर सकता हुई तब मेरे लुधु बढ़ दिया कोई वह कोई मेरो एक साथ ही मिलजाए जिसकी मैं कोपी करके । डाल सुनु। अपने अंद्र डालो वो बोल सकूँ। किसी के सामने बात करने तो मैं करने पाता है लेकिन और किसी और को कॉपी करें भी बात होती है वह आजया सामने तो मों कर ले तो यह एक बात है इसके उप्र में नेगा काफी वक करना है अच्छे से फ्रेंड्स यह देखो रिच्चे तरी बड़ी हुए है इसको देखे नीन चले जा रही है मतलब मैं जो इदर घूम रहा हुँ ना तब घूमते घूमते मेरे को दिखान पढ़ रहे हैं इसके ओपर और यह नीन चले जा रही है कमरे में हूँ मैं अम्माई कमरे में ही जो कोभी संद्रेंज्टत अहीं है प्रेंड्स पापने मेरे को निया फों किलाया था जो बिस जंवरी को फिर्कों बहुत अच्छा लगा पापा मेनें पापा मेरे को भी को फोल बंदेंगी इसलिए लेकिन वहाँ जाके मेरे को पचंद ओपो का फोन आए तो अपकर को यह निक ओपो लेगा दोनों का सेम रेट था कितना कुछ ज़्यादा फरक नहीं था लेकिन पापा ने फोन दोलहा है मको गड़ा एछा लाऊ ने तो पापा बोलता है कि तरको एजना गुछ दिलाता है हुझ भीध्याद उन्हीं हॉझ न ही करता हुझ भase है हुझ भावा है जी देखो फ्रेंड्स मम्मी और सेविया बना रहे है मम्मी और अम्मा मिटकल contemporary Makes सेवियां बनारे हैं अम्म तो सेवि बनारे में कौई योगतान नहीं है मैं सेविया बना के सेविया Veterans माहत बाहर दोप में तो कम ब्रेंड़ सेवियां riktig प्रेंड्स आज की डेटर 30 जन्वरी 2024 और मैंने जो एक अपनी एक बात शेयर करनी है कि जब मैं प्लस वन में था मैंने काफी चीज़े देखी कि पढ़ाई के लेटरी कि ये लोग पढ़ाई करते हैं तो कुछ लोग कोचिंग के कोचिंग लेते हैं कोंपेटेशन एक्जाम्स के लिए कि आगे उनके फिश्चर का तो मैंने भी बहुत कुछ देखा तो में भी काफी आप मेरे को कोचिंग हो कोचिंग लेनी है कि अगर तो वह पढ़ाई बेसिक पढ़ाई यह खा था पाप्पा ने मेरे को और मैंने जो अब आपकी बात नहीं मानी मैंने को नहीं आपका मेरे को competition exams की पढ़ाई मेरे को पहले करनी है क्योंकि उससे मेरा future अच्छा होएगा मेरे को और दोस्तों ने भी यही सला दी कि तू ऐसे कर ऐसे ही तरको फाइदा रहेगा तो यह ने किया उसके बाद मेरे रेजल्ट क्या आया कि ना मेरे जो स्कूर की बढ़ाई थे उसके अंदर मेरे मार्क्स कमाए और जो competition exams के अंदर मेरे मार्क्स थे बिल्कुल 0 अच्छे आये ही नहीं मेरे को उस बात का काफ़ी धक्का सा लगा मेरे को मतलब काफ़ी बहुत बुरा लगा लेकिन तब मैंने एक बात अपने mind में सोचे कि मेरे को experience तो मिला है मैंने जो कुछ भी बढ़ाई करी उसका experience मिला है मैं आगे future में कभी न कहीं तो experience को यूज कर सकता हूँ experience ज्यादा बेल डिता है और मेरे कम marks है उसकी कोई बात नहीं है कोई बात नहीं कम marks वाले भी अच्छे जगावे हैं अच्छी लैवल पर हैं उनका future भी काफी safe है तो मेरे को ये बात हुई थी future में ये बात मैंने ये बात बतानी थी अपने past की जो कि मैंने आप सामने आप किस सब आप लोगों के सामने लाई है कि अच्छी है आप भी जाप लोगों के सामने हैं आप लोगों के सुख कर सकती है आप बात oh friends if you watched the vlog till now thank you very much let's see you in the next vlog bye bye see ya